Roman Reigns versus Fiend की पड़ी नींव, रोंडा राउजी की रिटर्न पर आई बड़ी अपडेट, एजे स्टाइल्स ने कर दिया ट्रिपल एच को चैलेंज और जाने के जेफ हार्डी ने क्या कुछ खास मैडम उनके खत्म होने के बाद। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव और आप देख रहे हैं WWE Hindi gossips.
W H G.
तो दोस्तों आज की वीडियो काफी धांसू होने वाली है क्योंकि इसके टॉपिक दोस्तों काफी एक्सक्लूसिव होने के साथ साथ काफी इंपॉर्टेंट भी है। तो आपसे यही होप करूंगा कि आप वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। वीडियो की शुरुआत करते हैं दोस्तों क्रिसमैटिक रिंग यानी कि जेफ हार्डी की न्यूज के साथ। तो गाइस आज का दिन अमेरिका के कबीर सिंह के लिए खासा बुरा रहा। सबसे पहले स्मैकडाउन में उनकी पिटाई की एजे स्टाइल्स ने। एजे स्टाइल्स ने उन्हें मैच में काफी धोया और उसके बाद दोस्तों सेमी ज़ेन की इंटरफेरेंस, कुल मिलाकर दोस्तों जेफ हार्डी बहुत ज्यादा पिटे हैं, लेकिन उन्होंने कुछ ऐसी बातें कही दोस्तों स्मैकडाउन के खत्म होने के बाद जो कि काफी इंपॉर्टेंट रही। बीटी स्पोर्ट को दोस्तों उन्होंने एक इंटरव्यू दिया है जिसके अंदर दोस्तों हमें ये चीज दिखाई दे रही है, वो ये चीज बोल रहे हैं कि उन्हें अपना पुराना गिमिक वापस चाहिए। तो आज से कुछ समय पहले दोस्तों टीएनए के अंदर दोस्तों जेफ हार्डी का एक गिमिक काफी ज्यादा ओवर हो गया था जिसका नाम था विलो। और विलो दोस्तों काफी डार्क कैरेक्टर है जेफ हार्डी का दोस्तों एक अलग सा स्वरूप है, जैसे कि दोस्तों मैट हार्डी का ब्रोकन मैट है वैसे ही दोस्तों उनका विलो है, या फिर कह लीजिए दोस्तों विलो जो है वो काफी पुराना कैरेक्टर भी है क्योंकि आज से काफी समय पहले इसका इजाद हो गया था। और हाल के इंटरव्यू में दोस्तों जो कि वो बीटी स्पोर्ट को दिए ये चीज़ बोले कि वो फींड वर्सेस विलो चाहते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अंदर। राजा फड़ी का कहना ये रहा कि देखो मैंने अभी तक डब्ल्यू डब्ल्यू यूनिवर्स को विलो से अवगत नहीं कराया और मैं चाहता हूं कि रिटायरमेंट से पहले मैं विलो से सभी को अवगत कराऊं और मैं चाहता हूं फींड वर्सेस विलो डब्ल्यू के अंदर हो। चूंकि दोस्तों दोनों ही कैरेक्टर काफी डार्क है, अगर मैच होता है तो जेफ हार्डी का मानना यह है कि काफी स्ट्रेंज थिंग्स वहां देखने को मिल सकती है। तो मेरे हिसाब से दोस्तों विंस मैकमैहन को उनकी बात माननी भी चाहिए और मेरे हिसाब से मैच होता है तो काफी मजा भी आएगा। हम चलते हैं इससे अगली खबर के ऊपर। तो भाई इससे अगली खबर जो आज की हमारी जुड़ी हुई है वो जुड़ी है दोस्तों उस महिला रेसलर से जिसने सभी के होश फाख्ता कर रखे हैं। तो गाइज लगभग दो हफ्तों से हमें एक ऐसी महिला दिखाई दे रही है जो कि काफ़ी सेक्सी लग रही है। दरअसल कभी उसकी टांगे दिखाई जाती है तो कभी उसकी सेक्सी बैक दिखाई जाती है। कुल मिलाकर दोस्तों लोगों को प्रताड़ित करने की एक तरीके की प्रक्रिया डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने चालू रखी है और इस मिस्ट्री वुमन के ऊपर काफ़ी ज़्यादा स्पेकुलेशन लगाई जा रही है। कई लोगों के अनुसार ये मैंडी रोज हो सकती है, कई लोगों के अनुसार ये एनएक्सटी की कोई डीवा हो सकती है, लेकिन आज दोस्तों फैंस ने बता दिया कि आखिर में कौन है। तो फैंस ने दोस्तों काफ़ी दिमाग लगाया और जो ये महिला रेसलर कोई और नहीं है दोस्तों अपनी कार्मेला। तो कार्मेला काफ़ी समय से स्मैकडाउन से गायब है और कार्मेला को दोस्तों इस तरीके से डिटेक्ट किया गया है कि उनके राइट हैंड के ऊपर एक टैटू है, कबूतर सा टैटू दोस्तों दिखाई दे रहा है आपको दोनों पिक्स के अंदर। पहली पिक तो दोस्तों ऑब्वियसली कार्मेला की और उसी के साथ जुड़ती हुई पिक जिसमें दोस्तों आपको उंगली का निशान दिखाई दे रहा है वो उस महिला की है जो कि आज हमें दिखाई दी थी स्मैकडाउन में टीजर काटते हुए। यहाँ दोस्तों कंफर्म हो चुका है कि कार्मेला ही है। यहाँ एक और फैन ने दोस्तों टांगों को कंपेयर किया है और दोनों की टांगे दोस्तों बिल्कुल सेम है। That means ये कोई और नहीं, ये कार्मेला है जिनको डब्ल्यू रीपैकेज करके ला रखा है। हालांकि मुझे नहीं लगता कि कार्मेला रीपैकेज हो रखी हो, पहले भी इस तरीके की लगती थी जिस तरीके की अभी लग रही है। हम चलते हैं दोस्तों इससे अगली न्यूज़ के ऊपर। तो इससे अगली खबर जो आज के हमारी जुड़ी हुई है वो जुड़े फनोमिनल वन एजे स्टाइल से, जिन्होंने कर दिया है ट्रिपल एच को चैलेंज। तो आप जानते हैं इससे पहले ट्रिपल एच ने बड़े बड़े सुरमाओं को फेस किया, लेकिन वो इस वक्त के one of the best wrestler यानी कि एजे स्टाइल्स को नहीं फेस किया। एजे ने दोस्तों हाल ही में ट्विच पर स्ट्रीम की और ये चीज़ बोली कि मैं ट्रिपल एच को फेस करना चाहता हूँ। दरअसल एजे स्टाइल्स के वर्ड्स ये थे कि जापान में एक बार ट्रिपल एच के साथ मैंने टैग टीम बनाई थी और मैं ट्रिपल एच को फेस नहीं कर पाया हूं, इसीलिए मैं अब ट्रिपल एच से फाइट करना चाहूँगा। देखो ट्रिपल एच से फाइट करने के रीज़न यही है क्योंकि वो ट्रिपल एच है, वो काफ़ी बड़ा बंदा है, काफ़ी बड़ा रेसलर है। साथ ही साथ अगर वो चाहता है कि मैं उससे फाइट करूं, अगर उसने भी मुझसे फाइट करनी है, that means अगर उसके भी कहीं ना कहीं मुझसे लड़ने की ख्वाहिश है तो मैं एनएक्सटी के अंदर अपीयर भी हो सकता हूं, उसको उसके गढ़ में जाकर मार सकता हूं। तो एजे स्टाइल्स ने सीधा सीधा चैलेंज ठोक दिया। आप देखते हैं ट्रिपल एच का इस पर क्या रिएक्शन आता है और एजे स्टाइल्स भी इंतजार कर रहे हैं। हम चलते हैं आज की अपनी सेकंड लास्ट न्यूज़ के ऊपर। तो सेकंड लास्ट न्यूज़ जो आज की हमारी जुड़ी हुई है वो जुड़ी है राउडी रोंडा राउजी से। तो रोंडा राउजी के रिटर्न को लेकर दोस्तों काफी तेज हो चुकी है खबरें, क्योंकि रोंडा की तस्वीरें आ चुकी है काफी समय के बाद। तो रोंडा काफी समय से डब्ल्यू से गायब है, जिसके पीछे का रीजन यह है कि उन्होंने एक लंबी छुट्टी ले रखी है और अभी दोस्तों बताया जा रहा है कि रोंडा राउजी ट्रेनिंग कर रही है उस महिला रेसलर के साथ जिसकी लेगेसी दोस्तों रोंडा डब्ल्यू के अंदर लेकर आई है। तो राउडी लगता है दोस्तों रोंडा के आगे और राउडी लगता था दोस्तों रॉडी पाइपर के आगे। और पाइपर के बारे में बोलूँ तो पाइपर की लड़की यानी कि जो टील पाइपर है उनके साथ हाल ही में ट्रेनिंग करते हुए नजर आई है रोंडा राउजी। टील पाइपर ने दोस्तों अपने रिटर्न के ऊपर बड़ी अपडेट दी। उन्होंने चीज़ बताई कि वो इंजरी से जूझ रही है और कुछ एक समय उन्हें लगने वाला है। इस पर रोंडा की तस्वीर दोस्तों सोशल मीडिया के ऊपर फ्लोट कर रही है। अब बात की जाए रोंडा की तो रोंडा अगर तैयार हो रही है that means दोस्तों वो भी कहीं ना कहीं डब्ल्यू को लेकर फिर से सीरियस हो चुकी है, क्योंकि उनकी कंपनी तो डब्ल्यू डब्ल्यू ई ही है। क्योंकि ये जो टील पाइपर है जिनका नाम एरियल बताया जा रहा है, ये ए ई डब्ल्यू की रेसलर है, ए ई डब्ल्यू के अंदर एक बार ये अपीयर हो चुकी है। That means दोस्तों वो तो ऑल एलिट में जाएगी, लेकिन रोंडा को लौटना होगा डब्ल्यू के अंदर। अब देखते हैं वो दिन कब आता है, होप करते हैं दोस्तों जल्द आए। हम चलते हैं आज की अपनी मेन खबर के ऊपर। तो इस मेन खबर जो आज की हमारी जुड़ी हुई है वो जुड़ी है big dog Roman Reigns versus Fiend Bray Wyatt से। तो गाइस आज से डब्ल्यू वालों ने रोमन रेंस और फींड की स्टोरी लाइन बिगिन कर दी है। आज दोस्तों हमें ये थिंग देखने को मिली स्मैकडाउन में कि कैसे जे उसो के साथ टैग करते हैं रोमन रेंस और मैच में तब आते हैं जब जे उसो ने अपना काम कर दिया था और मैच जितवा कर ले जाते हैं। लेकिन शायद डब्ल्यू वाले काफ़ी ज़्यादा सीरियस नहीं है इस मैच को लेकर, ज़्यादा सीरियस है उस मैच को लेकर जो कि दोस्तों आपको जल्द देखने को मिलने वाला है, जो कि आपको ठीक क्लैश ऑफ चैंपियंस के बाद देखने को मिलने वाला है। तो गाइज Fiend Bray Wyatt versus Roman Reigns की नींव पड़ गई आज स्मैकडाउन के अंदर। आज स्मैकडाउन में दोस्तों हमने सेगमेंट देखा ब्रे वायट का, जो कि था फायरफ्लाई फन हाउस, उसके अंदर वो एक नए टॉय को लेकर आए and that toy is fucking parody of Paul Heyman. जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, वो जो वॉबली वॉलरस है वो पॉल हेमन ही है। उसके गले पर टाई थी, उसने ये चीज़ कही, ladies and gentleman my name is Wobbly Walrus. That means दोस्तों डब्ल्यू यहाँ से नींव डाल चुकी है, आगे जाकर आपको रोमन रेंस वर्सेस फींड देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ जिस तरीके से दोस्तों ब्रे वाइट ने पैरोडी की है पॉल हेमन की, पॉल हेमन ज़्यादा खुश नहीं होंगे और जल्द हमें पॉल की तरफ से भी रिएक्शन आते हुए नजर आएगा। फींड या फिर रोमन रेंस, आपको क्या लगता है कौन ज़्यादा ताकतवर है, कमेंट करके ज़रूर बताएगा। वीडियो के अंत से पहले दोस्तों thanks to our members. Video पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। आज तक के लिए इतना ही, धन्यवाद, शब खैर।